हेलो फ्रेंड्स, आपका अपने चैनल study 4 Genius में स्वागत है। गाइस, ये जो practice set है, चार नंबर का practice set हम लोग करने जा रहे हैं और इस practice set में आपको टोटल फिफ्टी क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं। ठीक है गाइस, ओवरऑल इस practice set में हम लोग फिफ्टी क्वेश्चन देखेंगे, वो भी जीके जीएस से रिलेटेड रहेंगे, जीके और जीएस और साथ ही आपको करंट अफेयर के भी क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं। अगर आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं गाइस और उसमें जीके जीएस आती है तो कहीं ना कहीं, क्योंकि ये जो भी हम क्वेश्चन लेकर आए हैं गाइस, ये सभी के सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज़ है आपकी, कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, उस पर practice set बना है आपका। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा स्क्रीन पे है और पूछा गया है आपसे कि भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया। सो बताइएगा गाइस, ऑप्शन आपके सामने चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम जो है कब पारित किया गया था। सो गाइस बिल्कुल राइट आंसर क्या हो जाएगा, उन्नीस सौ छियासी। ऑप्शन आपका सी पे जाएगा, उन्नीस सौ छियासी में। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन एक कृत्रिम परितंत्र है। देखिए कृत्रिम का मतलब क्या हो गया, कृत्रिम का मतलब गाइस ये हो गया कि आर्टिफिशियल, ठीक है, जो बनाया गया है, मेन मेड है। तो बताइएगा निम्नलिखित में से कौन एक कृत्रिम परितंत्र है, तो कौन सा है गाइस। तो देखिए इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा, देखिए वन जो है और झील जो है, समुद्र जो है, ये तो नेचुरल चीज़ें हैं ना, और जो बगीचा ये मेन मेड होता है, मानव इसको बनाता है एकदम, बग-, तो बगीचा जो है आपका क्या हो जाएगा, कृत्रिम परितंत्र हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक ग्रीन हाउस इफेक्ट करती है। सो गाइस इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक ग्रीन हाउस इफेक्ट करती है, ग्रीन हाउस इफेक्ट कौन सबसे ज़्यादा करती है, ऐसे कौन सा चीज़ है। सो गाइस देखिए ग्रीन हाउस में जो सबसे ज़्यादा इफेक्ट डालती है वह आपकी क्या है, जल वाष्प है। ठीक है, आपका ऑप्शन ए पे जाएगा, वह है आपका जल वाष्प। नेक्स्ट है कि भारत के मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु है। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा गाइस, भारत का जो मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु, देखिए आपको बताते चले ये हमारा प्यारा इंडिया है जैसे कि, ठीक है, ये प्यारा इंडिया है और ये देख लीजिएगा, ठीक है। तो दक्षिणतम देखिए आपका पूर्व भाग हो गया, ये पश्चिम भाग हो गया, ये उत्तर भाग हो गया और ये इसको हम लोग बोलते हैं दक्षिण भाग, ठीक है। ये जो है आपका ये दक्षिण भाग हो गया और आपका दक्षिणतम बिंदु पूछा है, मतलब कि यहाँ पे कौन सा पॉइंट है या फिर यहाँ पे गाइस आपका क्या है। तो आप सभी को पता है गाइस यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आपका जो है सबसे दक्षिणतम भाग कन्याकुमारी है, ठीक है, क्या है आपका कन्याकुमारी है। कहते नहीं है कश्मीर से लेके कन्याकुमारी, मतलब कि आप समझिएगा, मतलब कि यहाँ पे आपका कश्मीर है, मतलब जम्मू कश्मीर है और यहाँ पे कन्याकुमारी है, तो वही कहते हैं कश्मीर से लेके कन्याकुमारी, ये चीज़ है। चलिए नेक्स्ट है कि भारत में किस प्रकार का वन जो है वो सर्वाधिक भाग में पाया जाता है। तो ऐसा कौन सा वन का वन है गाइस जो सबसे ज़्यादा सर्वाधिक भाग में पाया जाता है। सो गाइस इसमें राइट आंसर क्या होने वाला है, भारत में ऐसा कौन सा वन है गाइस जो सब अपने इंडिया में सबसे ज़्यादा वह वन पाया जाता है? तो वह वन है गाइस आपका उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन है, ठीक है। तो आंसर आपका बी पे जाएगा, राइट आंसर बी हो जाएगा, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। चलिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों में कौन सही है। देखिए आपके सामने चार ऑप्शन दिए हैं और उसमें से आ, बताना है आपको कि ये जो दो पॉइंट हैं आपके, तो उन दोनों पॉइंट में कौन सा सही है कौन सा गलत है, ठीक है, या फिर दोनों सही हैं या फिर दोनों गलत हैं, इस टाइप से। सो बताइएगा गाइस इसमें क्या सही होने वाला है। देखिए आपसे सही पूछा है तो हिमालय के पश्चिम भाग में भाग की अपेक्षा पूर्वी भाग में अधिक विविधता पाई जाती है। देखिए विविधता क्या है, विविधता को हम लोग बायोडाइवर्सिटी कहते हैं, ठीक है, जहाँ पे जल की सर्वाधिकता रहती है और पेड़ पौधे वहाँ पे जो है अच्छे से उगाते हैं, उसको हम लोग बायोडाइवर्सिटी कहते हैं, ठीक है, विविधता कहते हैं। तो बताइएगा इंग्लिश में बायोडाइवर्सिटी और हिंदी में विविधता। तो हिमालय में पश्चिम भाग की अपेक्षा हमने यही विविधता को लेके हमने पिछले सेट में भी क्वेश्चन किया था, तो बताइएगा गाइस, तो सर्वाधिक विविधता पाई जाती है। तो बिल्कुल गाइस ये आपका पॉइंट एकदम राइट है, ठीक है, एकदम राइट पॉइंट है। अगला है कि हिमालय के पश्चिमी भाग की अपेक्षा जो पूर्वी भाग की चौड़ाई अधिक है, तो बिल्कुल सही ये बात है। जो हिमालय के जो पश्चिमी भाग है, हाँ देखिएगा गाइस ये हमारा प्यारा इंडिया हो गया, तो जो हिमालय है यहाँ पे पश्चिमी भाग की अपेक्षा जो पूर्वी भाग है उसकी जो चौड़ाई होती है ना गाइस, देखिए आपका पूर्वी भाग ये हो जाएगा और हिमालय का पश्चिमी भाग इधर हो जाएगा, ठीक है। तो पूर्वी भाग की जो अपेक्षा, जो पूर्वी भाग की इसमें क्या है, पश्चिमी भाग की अपेक्षा जो पूर्वी भाग की चौड़ाई अधिक है, तो पूर्वी भाग की चौड़ाई तो जाहिर सी बात है वो अधिक है ही है। तो आपके जो पॉइंट्स हैं गाइड दोनों के दोनों राइट हैं, ठीक है, ऑप्शन आपका सी पे जाएगा। अगला कि अरब सागर में गिरने वाली भारत की सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी कौन है? तो बताइएगा गाइस, गाइस अरब सागर में गिरने वाली भारत की सबसे बड़ी प्रायद्वीप नदी कौन है? जो कि अरब सागर, देखिए अब बताते चले अरब सागर कहाँ पे। देखिए गाइस ये हमारा प्यारा इंडिया हो गया, ठीक है, ये इधर क्या है आपका अरब सागर है, ठीक, ए बी से याद रखिए। देखिए पहले अल्फ़ाबेट ए आता है फिर बी आता है, ठीक है, तो ये क्या हो गया आपका अरब सागर हो गया और ये बे ऑफ बंगाल हो गया, ठीक है। बे ऑफ बंगाल मतलब बंगाल की खाड़ी इधर है और अरब सागर आपका इधर है। तो बताइएगा अरब सागर में गिरने वाली भारत की सबसे बड़ी प्रायद्वीप नदी जो इधर गिरती है, ठीक है, और भारत की सबसे बड़ी प्रायद्वीप नदी होनी चाहिए। सो गाइज उसमें राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? बिल्कुल गाइज इसमें राइट आंसर आपका क्या होगा, नर्मदा नदी होगा, ठीक है, गोदावरी, ताप्ती, साबरमती नहीं होगा, नर्मदा नदी होगा। राइट आंसर आपका सी पे जाएगा। चलिए नेक्स्ट है कि चाय की खेती के लिए निम्न में से कौन सी मिट्टी सबसे उपयुक्त है?
तो बताइएगा गाइस, चाय की खेती के लिए निम्न में से कौन सी मिट्टी जो है वो सबसे ज़्यादा उपयुक्त है, सबसे ज़्यादा मतलब कि बेस्ट है, सबसे ज़्यादा अच्छी है चाय की खेती करने के लिए, ठीक है। अगर किसी को चाय की खेती करनी है तो वह मिट्टी कैसी होनी चाहिए ताकि अच्छी फसल हो सके चाय की। तो बिल्कुल वह राइट आंसर आपका अम्लीय हो जाएगा। देखिए मिट्टी भी कई प्रकार की होती है। देखिए एक तो अम्लीय होती है, एक क्षारीय होती है, ठीक है, एक रेगुर मिट्टी भी होती है जिसे हम लोग काली मिट्टी के नाम से भी जानते हैं, है ना। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। एक जलोढ़ मिट्टी होती है, ठीक है। तो जो अम्लीय मिट्टी है ना गाइस, अम्लीय मिट्टी जो है यह बेस्ट होती है किसके लिए, चाय के लिए, चाय की खेती के लिए। जिससे हम लोग चाय, जब, जब हम लोग चाय बनाते हैं तो वही चाय की पत्ती से वो जो उसके बीज होते हैं वो यहीं से निकल के आते हैं, इसी चाय की खेती से। चलिए अगला कि मानसून निवर्तन होता है, तो बताइएगा गाइस मानसून जो है निवर्तन होता है तो कहाँ से आपको वो जगह बताना है, वो तट बताना है, आ, वो आपको खाड़ी बतानी है गाइस कि जहाँ से मानसून जो है निवर्तन होता है। देखिए गाइस इसमें राइट आंसर आपका जाएगा उत्तर पश्चिम भारत से बंगाल की खाड़ी। देखिए अब हम आपको बताते चलें, ये हमारा प्यारा भारत है गाइस, और अगर बात कर ली जाए तो उत्तर पश्चिम का डायरेक्शन क्या है। देखिए ये पूरब है, ये पश्चिम है और ये उत्तर है, ये दक्षिण है। उत्तर पश्चिम का मतलब समझ रहे हैं, ये एरिया आ गया, ठीक है, ये एरिया उत्तर पश्चिम से और बंगाल की खाड़ी अभी हमने बताया था गाइस। इधर क्या है, अरब सागर है, इधर क्या है, बे ऑफ बंगाल मतलब बंगाल की खाड़ी। तो ये चीज़, ये चीज़ गाइस आपको ये चीज़ पूछा गया है, ठीक है। मानसून निवर्तन होता है तो क्या है, उत्तर पश्चिम भारत से और बंगाल की खाड़ी, ये ये जो डायरेक्शन है आपकी, तो ये इसको, इसमें क्या होता है, इसमें जो है मानसून निवर्तन होता है। ऑप्शन आपका डी पे जाएगा। ऐसे चीज़ों को समझेंगे तो आपका चीज़ें ज़्यादा दिनों तक, ज़्यादा समय तक आपके माइंड में सेट हो जाएंगी, ठीक है गाइस। अगला कि वेनेजुएला की राजधानी कहाँ है, तो बताइएगा फ्रेंड्स वेनेजुएला की राजधानी कहाँ है, तो वेनेजुएला की जो राजधानी वो काराकस में है, ठीक है। ऑप्शन आपका ए पे जाएगा। वेनेजुएला की राजधानी कहाँ है, तो काराकस में है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। चलिए टेन नंबर कंप्लीट हो गया और हम लोग टोटल फिफ्टी क्वेश्चन करने वाले हैं गाइस। इलेवन नंबर देख लेते हैं। इलेवन नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, तो बताइएगा गाइस कौन सा सुमेलित नहीं है। देखिए आप ये चक्रवातों के नाम दिए हैं, तो बताना है कि कौन से देश में कौन चक्रवात का किस नाम से फेमस है, ठीक है। सो देखिए इसमें जो है आपका सुमेलित नहीं है। देखिए चक्रवात जो है हम लोग भारत में चक्रवात के नाम से जानते हैं, टाइफून जो है इसको चाइना में जानते हैं, ठीक है। और विली विली जो है गाइस ये कहाँ का है, ये आपका ऑस्ट्रेलिया में हम लोग जानते हैं। और जो अमेरिका में बागियों, ये नहीं है गाइस, ये आपका गलत है, ठीक है। तो आंसर आपका डी हो जाएगा, आंसर आपका गाइस डी हो जाएगा, ये सुमेलित नहीं है। चलिए अगला कि कोरल रीफ या प्रवाल भित्ति मुख्यतः कहाँ पाई जाती है। कोरल रीफ आप समझ रहे हैं, आ, कोरल रीफ गाइस इसका बहुत बेस्ट एग्जांपल की अगर बात करें तो अभी हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी जो है कहाँ गए थे, लक्षद्वीप गए थे। कहाँ गए थे, आप सभी को पता है लक्षद्वीप गए थे, तो वहाँ पे उन्होंने क्या किया था, वो पानी के अंदर गए थे तो वहाँ पे उन्होंने कोरल रीफ देखी थी, ठीक है, प्रवाल भित्तियाँ देखी थी गाइस, पानी के अंदर ये चीज़ें पाई जाती हैं। तो आपको बताना है कि मुख्यतः ये कहाँ पाई जाती हैं। सो बताइएगा गाइस ये मुख्यतः कहाँ पाई जाती हैं? बिल्कुल ये जो है पाई जाती हैं कर्क एवं मकर रेखा के बीच में पाई जाती हैं, ठीक है। अब बोले कि कर्क रेखा और मकर रेखा कहाँ पे, समझ में नहीं आया। देखिए अगर ये चीज़ आपको नहीं समझ में आया तो आपको पूरा वर्ड समझना पड़ेगा गाइस। देखिए ये जो बीच वाली रेखा होती है ना, इसको हम लोग भूमध्य रेखा कहते हैं, ठीक है, भूमध्य रेखा कहते हैं। और हम जहाँ हम लोग जहाँ पे स्थित हैं ये हम लोग कर्क रेखा पे हैं गाइस, ठीक है। हमारा जो प्यारा इंडिया है यहाँ पे तो है ना, ये कर्क रेखा में, और ये जो नीचे है ये मकर रेखा है गाइस, ठीक है। तो कर्क रेखा और एवं मकर रेखा के जो बीच का एरिया ना गाइस, यहीं पे कोरल रीफ और प्रवाल भित्ति मुख्यतः पाई जाती हैं। I hope अब आप लोग समझ रहे होंगे गाइस। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्वर्ण सिंह समिति का संबंध है, तो बताइएगा गाइस स्वर्ण सिंह समिति का संबंध जो है वो किससे है? देखिए इनका जो संबंध है गाइस मूल कर्तव्यों से है। इनका संबंध किससे है? तो मूल कर्तव्यों से है। राइट आंसर आपका सी पे जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि न्यायोचित एवं मानवीय कार्य दशाओं तथा मातृत्व सहायता के लिए उपबंध संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? सो बताइएगा गाइस। देखिए न्यायोचित एवं मानवीय कार्य दशाओं तथा मातृत्व सहायता के लिए उपबंध संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? सो गाइस यह किया गया है आर्टिकल आपका 42 से, ठीक है। आंसर आपका सी पे जाएगा। आर्टिकल कौन सा है? आर्टिकल आपका 42 राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट है कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। देखिए, क्या होता है कि भारत के जो नियंत्रक हैं एवं महालेखा परीक्षक हैं, इनके संबंध में आपको विचार करके बताना है कि कौन सा पॉइंट जो है आपका आ, गलत है, ठीक है। सही वाला नहीं बताना गाइस, गलत बताना है कि कौन सा पॉइंट आपका क्या है, रॉन्ग है। देखिए इसमें कहा कि इसके कार्य इन इसके कार्यकाल छः वर्ष एवं या फिर बासठ वर्ष जो पहले आयु का हो, तो देखिए बासठ तो नहीं है गाइस, क्या है पैंसठ है, तो ये तो हमारा गलत हो गया ना। या राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बना रहता है, तो ऐसा भी नहीं है गाइस, ये तो ये भी गलत है। इसके वेतन एवं अन्य सेवा शर्त राष्ट्रपति के द्वारा निर्धारित होती है। देखिए ऐसा नहीं है इस, ये तो क्योंकि संसद के जो संविधान में लिखा हुआ है गाइस उस पर ये निर्धारित होती है ना, तो ये भी कहीं ना कहीं गलत है। तो सभी के सभी पॉइंट्स क्या हैं गाइस, एकदम रॉन्ग है। आपका आंसर किस पे जाएगा, डी पे जाएगा। चलिए नेक्स्ट है कि राज्यों में मुख्यमंत्री समेत मंत्रियों की अधिकतम संख्या विधानसभा की कुल सदस्यता संख्या के कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए। सो गाइस बताइएगा कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए।
देखिएगा कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए, तो आपका आंसर जाएगा फिफ्टीन प्रतिशत, ठीक है। जो आपका फिफ्टीन परसेंटेज है गाइस, इससे क्या है कि अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है। आंसर आपका किस पे जाएगा, सी पे जाएगा। अगला कि रिट जारी करना उच्चतम न्यायालय के किस क्षेत्राधिकार में आता है। जो रिट जारी किया जाते हैं गाइस, ठीक है, रिट जारी की जाती है, तो रिट जारी करना जो है उच्चतम न्यायालय का मतलब समझ रहे हैं गाइस, एक होता है उच्च न्यायालय, एक होता है उच्चतम न्यायालय। देखिए उच्चतम न्यायालय क्या आता होता है, ये आपका होता है सुप्रीम कोर्ट। देखिए एक हाई कोर्ट होता है, एक होता है सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। उच्चतम न्यायालय को हम लोग सुप्रीम कोर्ट कहते हैं, ठीक है। तो और अगर उच्च न्यायालय होता तो वहाँ पे हम लोग हाई कोर्ट समझते हैं। तो इसमें बताया गया, पूछा गया कि रिट जारी करना जो है उच्चतम न्यायालय के किस क्षेत्राधिकार में आता है। देखिए गाइस, यह जो है यह आता है न्याय न्यायाधीश क्षेत्राधिकार में आता है, मतलब कि न्याय से रिलेटेड जो भी अधिकार होते हैं उनका जो क्षेत्र होता है वह उसके अधिकार में आता है, ठीक है। तो यह आता है आपके न्यायाधीश क्षेत्राधिकार में। चलिए नेक्स्ट है कि दल बदल अधिनियम संबंधित संशोधन कब पारित हुआ। देखिए गाइस बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ऐसा क्वेश्चन देखिए हमने कल ही बताया था, एक तो ये आपका भाग दस में आता है दल बदल, ठीक है, और आपको ईयर इसमें पूछा गया है, ठीक है। तो जब ईयर पूछा गया गाइस दल बदल अधिनियम संबंध संबंधित जो आपका संशोधन है यह कब पारित किया गया था गाइस, कब पारित किया गया था, तो उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में यह पारित किया गया था, ठीक है। पारित कब किया गया था, तो उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में पारित किया गया था। चलिए अगला है कि सर्वप्रथम प्रत्यक्ष चुनाव का प्रावधान, प्रत्यक्ष का मतलब हो गया डायरेक्ट, सर्वप्रथम प्रत्यक्ष चुनाव का जो प्रावधान है वह निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा किया गया। सो गाइस यह किस निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा किया गया सर्वप्रथम, तो यह देखिए गाइस यह हाँ, किया गया था, इसमें राइट आंसर आपका गाइस हो जाएगा, यह किया गया था भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस। देखिए ऐसा ही कुछ क्वेश्चन आया था कल जो मैंने आपको करवाया था और मैंने ट्रिक भी बताई थी कि उन्नीस उन्नीस है तो हमने इसको अलग कर दिया, ठीक है। इस, इस टाइप का मैंने कुछ बताया था, वो क्वेश्चन मुझे ध्यान एग्जैक्टली नहीं आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं मेरे प्रीवियस वीडियो में जाके, तो मैंने कुछ बताया था इसमें, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर भी आपका भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस हो जाएगा। चलिए नाइनटीन क्वेश्चन हो गया गाइस, ट्वेंटी क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा क्या गया, ये पूछा गया कि प्रधानमंत्री का राष्ट्रपति को सूचनाएँ प्रदान करने संबंधी कर्तव्यों का उल्लेख है। सो बताएगा, देखिए प्रधानमंत्री का जो है वो राष्ट्रपति को सूचना प्रदान करना संबंधी जो कर्तव्य है का उल्लेख किस आर्टिकल में है। देखिए ऐसा नहीं कि प्रधानमंत्री जी जो मन में आए वह करें, ठीक है, उनको सूचना प्रदान की जाए, उनको सूचना भी देनी होती है कि आज ये ये काम हुआ है, किसको, राष्ट्रपति को सूचना देनी पड़ती है, ठीक है। वह किस आर्टिकल में जो है वर्णित है। देखिए वह जो आर्टिकल है वो गाइस वह सेवेंटी एट, सेवन एट में जो है, आर्टिकल सेवेंटी एट में जो है यह चीज़ उल्लेख में है, मतलब उल्लेखित है, लिखित में रूप में है।
संविधान में, ठीक है। चलिए अगला कि निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है वो प्रातःकाल शांति की भूमि, जिसे हम लोग land of the morning calm कहते हैं, ठीक है। सो बताइएगा निम्नलिखित में से कौन सा देश है जो प्रातःकाल शांति की भूमि के नाम से जाना जाता है, शांति की भूमि के नाम से जाना जाता है। सो गाइज वह आपका कौन सा है, वह आपका है दक्षिण कोरिया, ठीक है। देखिए एक आप इसको हम लोग साउथ कोरिया इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है। एक होता है नॉर्थ कोरिया, जो ऊपर होता है उसको हम लोग नॉर्थ कोरिया बोलते हैं, जो नीचे है वह साउथ, वह साउथ कोरिया है, ठीक है। तो जो साउथ कोरिया है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, काल शांति की भूमि, ठीक है, प्रातः काल शांति की भूमि। चलिए अगला क्वेश्चन है कि विश्व जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है। तो सो गाइस बताइएगा इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, विश्व जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है। तो विश्व जल संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है गाइस? देखिए बिल्कुल इसमें राइट आंसर क्या आपका हो जाएगा, 22 मार्च हो जाएगा। बिल्कुल सही आप लोग जवाब दे रहे हैं। 22 मार्च को क्या होता है, देखिए एक पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है, 22 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है, वह 22 मई को मनाया जाता है। तो ये तमाम सारी चीज़ें हैं गाइस, आप सभी को पता होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 23 नंबर कि स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन का जो अन-, अनुमोदन है कांग्रेस के किस अधिवेशन में हुआ था? स्वदेशी का और बहिष्कार, स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन का अनुमोदन जो है कांग्रेस के किस अधिवेशन में हुआ था? सो गाइज यह हुआ था आपके किसमें गाइज, बिल्कुल यह आपके हुआ था बनारस अधिवेशन में, ठीक है। 1905 में जो हुआ था बनारस अधिवेशन, उसमें यह अधिवेशन आपका अनुमोदन कांग्रेस के अ-, अधिवेशन में हुआ था। चलिए बनारस अधिवेशन आपको ध्यान में रखना है, कब हुआ था, 1905। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है कि कांग्रेस की कार्य समिति में भारत विभाजन का प्रस्ताव कब पारित किया गया? देखिए कांग्रेस की कार्य समिति में भारत विभाजन, ठीक है, भारत विभाजन का जो प्रस्ताव है वह कब पारित किया गया था गाइस? सो वह पारित किया गया था आपके 14 जून 1947 को, ठीक है। राइट आंसर आपका बी पे जाएगा, 14 जून 1947 को। अगला है कि संविधान सभा की प्रथम बैठक का आयोजन किस गवर्नर जनरल के द्वारा किया गया था? बताइएगा संविधान सभा की जो प्रथम बैठक हुई थी, जो पहली बैठक हुई थी संविधान सभा की प्रथम बैठक का आयोजन जो है वह किस गवर्नर जनरल के द्वारा किया गया था? सो बताइएगा गाइस किस गवर्नर जनरल के द्वारा किया गया था? तो वह किया गया था लॉर्ड वेवेल के टाइम पीरियड में, ठीक है। किसके द्वारा किया गया था? तो लॉर्ड वेवेल के द्वारा किया गया था। चलिए अगला है कि मंगल पांडे ने प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत की। किसने? मंगल पांडे ने।
देखिए, मंगल पांडे ने प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत की। इसके उपरांत मतलब इसके बाद जो है क्या हुआ, ब्रिटिश सरकार के द्वारा उन्हें कब फांसी दी गई? तो देखिए, मंगल पांडे ने जो प्रथम भारतीय स्वतंत्रता के संग्राम की शुरुआत की थी, इससे ब्रिटिश सरकार बहुत ही नाखुश थी और उन्होंने क्या किया कि इनको फांसी की सज़ा दी। तो वह फांसी की सज़ा कब मिली थी मंगल पांडे को, ये आपसे पूछा गया है। तो यह मिली थी गाइस आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को, ठीक है। कब मिली थी? आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को। राइट आंसर आपका सी पे जाएगा। अगला है कि वहाबी आंदोलन का प्रमुख क्षेत्र नहीं रहा। वहाबी आंदोलन का जो प्रमुख क्षेत्र है वह कौन सा नहीं था? तो आपको अगर पता है कि कौन सा क्षेत्र था तो आप बिल्कुल बता सकते हैं कि कौन सा क्षेत्र नहीं था। देखिए, एक तो बंगाल था, वहाबी आंदोलन में का जो प्रमुख क्षेत्र है वो एक तो बंगाल था और संयुक्त प्रांत था गाइस, ठीक है, बट असम नहीं था गाइस। क्या नहीं था? असम नहीं था। तो राइट आंसर आपका सी पे जाएगा। अगला की पुस्तक एरिया ऑफ डार्कनेस के लेखक हैं। देखिए, पुस्तक से भी रिलेटेड आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कौन सी पुस्तक है? Area of darkness. गाइस कौन सी पुस्तक है? एरिया ऑफ डार्कनेस है। इसके राइटर आपको बताने कौन है, तो वो आपके हैं वी एस नायपॉल, ठीक है। बहुत ही बेस्ट बुक है और कभी टाइम मिले तो पढ़िएगा। Area of darkness V S Naipaul ji के द्वारा लिखी गई है। अगला है कि देखिए आपको सूची मिलानी है, सूची फर्स्ट से सूची सेकंड में आपको मिलाना है गाइस। सो बताएगा इसमें राइट आंसर कौन सा है। देखिए अगर इसकी बात की जाए तो सूरत की संधि कब हुई, पूना की संधि कब हुई, पुरंदर की संधि कब हुई और देवगांव की संधि कब हुई। ये चीज़ संधि जो है अगर ये आपको पता है तो आप एग्जैक्टली राइट आंसर पे जा सकते हैं। देखिए इसमें अगर राइट आंसर की बात की जाए तो सूरत की संधि गाइस कब हुई थी, तो सूरत की संधि हुई थी सत्रह सौ पचहत्तर को गाइस हुई थी। कब हुई थी सूरत की संधि? आपके सत्रह सौ पचहत्तर को हुई थी। तो ये तो आपका क्या हो जाएगा, फोर नंबर हो जाएगा, ठीक है। पूना की संधि कब हुई थी? तो अठारह सौ सत्तर। पूना की संधि कब हुई थी? अठारह सौ सत्रह को हुई थी। और पुरंदर की संधि कब हुई थी गाइस? ये हुई थी सोलह सौ पैंसठ को। पुरंदर की संधि सोलह सौ पैंसठ को हुई थी। और जो आपका देवगांव की संधि है ये अठारह सौ तीन को हुई थी। ठीक, अगर आपको इसमें से दो या तीन भी पता है ना गाइस, तीन पता होने चाहिए एटलीस्ट, क्योंकि क्या है ना कि ये आपका फोर हो गया, ये थ्री हो गया और ये आपका वन टू हो गया, ठीक है। तो फोर थ्री और फोर थ्री ऑप्शन में आपके देख रहे हैं दो दिए ना, तो आपको एक और पता होना चाहिए इसमें से, इसमें या इसमें से कोई ना कोई। तो इसमें तो ऑप्शन आपका सी पे जाएगा क्योंकि फोर थ्री वन टू है, यहाँ पे भी फोर थ्री वन टू है। चलिए थर्टी नंबर देख लेते हैं। थर्टी नंबर क्वेश्चन क्या है? थर्टी नंबर क्वेश्चन आपका है कि निम्नलिखित में से किस ग्रंथ से गुप्त काल के बारे में जानकारी मिलती है?
सो बताइएगा गाइस, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ से गुप्त काल के बारे में जानकारी मिलती है? गुप्त काल के बारे में जानकारी मिलती है गाइस, तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसमें राइट आंसर आपका जाएगा गाइस मृच्छकटिकम। देखिए गुप्त काल के बारे, बारे में जो जानकारी मिलती है वह आपको मिलती है मृच्छकटिकम से, ठीक है। नेक्स्ट है कि कलिंग शासक खारवेल किस धर्म का अनुयायी था? सो बताइएगा इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? जो कलिंग शासक था खारवेल, वह किस धर्म का अनुयायी था? किस धर्म का अनुयायी था कलिंग शासक खारवेल? तो यह गाइस किसका शासन, किसका अनुयायी था? यह आपके था जैन धर्म का, ठीक है। किस धर्म का था? तो जैन धर्म का था। अगला कि भीतरी स्तंभ अभिलेख किस शासक से संबंधित है? भीतरी अभि भीतरी स्तंभ, भीतरी स्तंभ का मतलब पिलर होता है, तो इसमें बताएगा भीतरी स्तंभ जो अभिलेख है वह किस शासक से संबंधित है? तो वह जो शासक हैं वह है स्कंदगुप्त, ठीक है। ऑप्शन आपका बी पे जाएगा। अगला कि दक्षिण भारत में स्थित कैलाशनाथ मंदिर किस शासकों के द्वारा निर्मित है? देखिए दक्षिण भारत में जो स्थित है कैलाशनाथ मंदिर का, देखिए दक्षिण भारत का मतलब समझ रहे हैं साउथ पर। देखिए ये अपना प्यारा इंडिया है गाइस, तो इसमें जो आपका दक्षिण भारत है, ये यह जो भाग है, यह मध्य भाग के लेके पीछे नीचे वाला जो भाग है, इसको हम लोग बोलते हैं दक्षिण भारत, ठीक है। ये आपका उत्तर भारत हो गया, ये आपका दक्षिण भारत हो गया। तो दक्षिण भारत में क्या है कि कैलाश मंदिर स्थित है और यह किस शासकों के द्वारा निर्मित है, मतलब बनाया बनवाया गया है गाइस, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा पल्लव शासक, ठीक है। कौन है? वो है पल्लव शासक। ऑप्शन आपका बी पे जाएगा। अगला है कि सिकंदर की मृत्यु के बाद क्या हुआ कि भारत ने अपनी गर्दन से दास्ता का जुआं उतार फेंका, ठीक है। साथ ही अपने गवर्नर की हत्या कर दी और इस मुक्ति युद्ध का नायक जो है वह सेड्रोकोट्स था, ठीक है। चंद्रगुप्त के विषय में यह कथन लिखा, तो यह जो स्टेटमेंट लिखा है गाइस, यह स्टेटमेंट किसने लिखा था? यह स्टेटमेंट और किसी ने नहीं गाइस, एरियन ने लिखा था। किसने लिखा था? एरियन ने लिखा था। आंसर आपका बी हो जाएगा। अगला कि ध्वनि का प्रभाव, देखिए फिजिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया कि ध्वनि का जो प्रभाव है, इफेक्ट है, वो मानव के मस्तिष्क में संवेदन कितने समय तक रहता है। देखिए कोई भी इसमें एग्जैक्टली ये पूछा है कि जो ध्वनि का प्रभाव है, कोई भी साउंड है, मानव के मस्तिष्क तक जो है वो एक सेकंड का कितना भाग तक वह बना रहता है मानव के मस्तिष्क में, ये पूछा है। तो वह गाइस आपका बना रहता है एक बटा दस सेकंड तक, ठीक है। एक सेकंड का जो है वह जो दसवां भाग होता है ना, एक सेकंड का जो दसवां भाग है, उस दसवें भाग तक जो है कोई भी ध्वनि है, कोई भी आपसे कुछ कह रहा है, तो वह एक बटे दसवें भाग तक बनी रहती है, ठीक है। आंसर आपका बी पे जाएगा। नेक्स्ट है कि नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा का नियंत्रण निम्न में से किस अंग के द्वारा किया जाता है? तो बताएगा नेत्र में जो प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा का जो नियंत्रण है वह निम्न में से किस अंग के द्वारा किया जाता है गाइस?
हाँ, अगर इसके राइट आंसर की बात कर लें तो वह किया जाता है आइरिस के द्वारा गाइस। किसके द्वारा? आइरिस के द्वारा। आंसर डी हो जाएगा। रक्त की शुद्धता किस अंग में जाकर छनती है? देखिए जो रक्त की जो गाइस अशुद्धि, इम्प्योरिटी रहती है, रक्त की जो अशुद्धियाँ, रक्त में जो अशुद्धियाँ पाई जाती हैं, सो वह किस अंग में जाकर छनती हैं, फिल्टर होती हैं? तो वह होते हैं गाइस वक्र में। वक्र का मतलब क्या हो गया? किडनी, ठीक है, किडनी में जाकर क्या होता है? फिल्टर होती है, छनती है। तो बी राइट आंसर हो जाएगा। रक्त का कितना परसेंट है जो भाग प्लाज्मा होता है? देखिए जो मानव शरीर में जो ब्लड होता है गाइस, उसका कितना परसेंट जो भाग है वह प्लाज्मा होता है, उसमें प्लाज्मा पाया जाता है। वह जो है आपका क्या कितना है? 55 से 60% है गाइस, ठीक है। 55 से जो 60% होता है ब्लड में, वह एटलीस्ट 60% आप समझ सकते हैं, जो 60% होता है गाइस वह प्लाज्मा होता है उसमें। एक पौधे पर जो पुष्पन होने के लिए उत्तरदायी हार्मोन है तो वह कौन सा हार्मोन है? देखिए एक पौधे पर जो पुष्पन का मतलब समझ रहे हैं, पुष्प जो खिलता है उसके लिए जो क्या होता है, एक हार्मोन की ज़रूरत होती है ना, तो वह हार्मोन कौन होता है, कौन सा होता है जिसके माध्यम से एक पौधे में पुष्प खिलता है? तो वह राइट आंसर आपका हो जाएगा फ्लोरीजीन। आंसर आपका डी पे जाएगा। वह क्या है? वह है फ्लोरीजीन है। नेक्स्ट है कि इंद्रधनुष किसके कारण होता है? देखिए आप सभी को पता है गाइस, ये, ये आपका प्रिज्म है और इस प्रिज्म से अगर कोई किरण गुजारी जाए गाइस तो वह 7 भागों में टूटती है, ठीक है, 7 भागों में टूट जाती है। सो वही आपका जो इंद्रधनुष आपने कभी देखा होगा, बरसात होती है ना, जब बरसात के बाद धूप निकलती है तो एक, अ, 7 प्रकार की रंग आपको देखने को मिलते हैं आसमान में, ठीक है। तो उसमें आपको बताना है किसके कारण आखिर ये होता है, उस घटना को हम लोग क्या नाम देते हैं। उस घटना को गाइस हम लोग जो नाम देते हैं उसको परावर्तन या फिर अपवर्तन कहते हैं, ठीक है। उसको हम लोग अपवर्तन या फिर परावर्तन दोनों कह सकते हैं। चलिए देखिए अपवर्तन परावर्तन क्या होता है, एक्चुअल में होता क्या है, ये, ये जो आपका गया ये चीज़ आपका अपवर्तन हो गई और इसी दिशा में जो वापस आती है उसे हम लोग परावर्तन कहते हैं, और कुछ नहीं। चलिए नेक्स्ट है कि एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच कार्यकारी आकर्षण बल को क्या कहा जाता है। एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच जो कार्यकारी आकर्षण बल होता है, जो अट्रैक्टिव फोर्स होता है, आकर्षण बल को क्या कहा जाता है, उसको क्या कहते हैं हम लोग? तो उसको गाइस हम लोग जो कहते हैं वह हम लोग कहते हैं ससंजक बल कहते हैं, ठीक है। कौन सा बल होता है वह? वह ससंजक बल होता है। चलिए 41 हो गया, 42 देख लेते हैं गाइस। 42 क्वेश्चन क्या है? 42 क्वेश्चन आपका है कि किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं। किसी अभिक्रिया, ऐसे कोई भी रिएक्शन है जिसमें भाग लेने वाला पदार्थ को हम लोग क्या कहते हैं? तो भाग लेने वाले पदार्थ को गाइस हम लोग क्या कहते हैं? अभिकारक कहते हैं। क्या कहते हैं? अभिकारक कहते हैं। तो आंसर गाइस आपका सी पे जाएगा।
अगला कि क्षारक को जल में घोलने पर क्या मुक्त होता है? मुक्त का मतलब हट जाता है, क्या फ्री हो जाता है, मतलब वहाँ से निकल जाता है। तो अगर कोई क्षारक को जल में घोला जाए तो क्या उसमें से रिड्यूस होगा, क्या मुक्त होता है? सो गाइस उसमें से जो मुक्त होता है ना उसको हम लोग बोलते हैं ओ एच निगेटिव आयन। क्या बोलते हैं? ओ एच निगेटिव आयन बोलते हैं, ऑप्शन ए। नींबू के रस का जो पीएच मान होता है वह कितना होता है? देखिए पीएच मान, पीएच स्केल आपको पता होनी चाहिए गाइस। देखिए पीएच स्केल जो है आपकी ऐसे होती है, बीच में आपका न्यूट्रल होता है, फिर यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः सात, यहाँ पे इधर माइनस में चलता है, ठीक है, माइनस का वन, माइनस का टू, थ्री, कुल मिला के इधर निगेटिव रहता है, इधर पॉजिटिव रहता है, one two three four five six seven चलता है। तो आपको बताएं जो नींबू का जो रस होता है गाइस, आप सभी को पता है, हाँ ये भी पता होना चाहिए, ये भी आपको पता होना चाहिए अम्लीय और क्षारीय भी होता है, ठीक है। तो नींबू के जो रस का जो पीएच वैल्यू होती है, पीएच फैक्टर होता है ना, वह आपको बताना है गाइस कि उसका जो पीएच फैक्टर होता है ना वो आपको एग्जैक्टली बताना है कि कितना होता है। तो वह जो है आपका कितना होता है, 2.2 होता है गाइस। कितना होता है? 2.2 होता है नींबू के रस का पीएच, और अम्लीय होता है, ठीक है। अगला है कि बादल और वायुमंडल का तैरना किस कारण होता है? जो बादल होते हैं और जो वायुमंडल का तैरना होता है वह किस वजह से? आपने आसमान में देखा होता है बादल क्या हो करते हैं, तैरते रहते हैं ना। तो वायु बादल और जो वायुमंडल का जो तैरना है वह गाइस वह किसके कारण होता है? तो वह जो रीज़न है उसके पीछे जो कारण है वह होता है श्यानता के कारण। किसके कारण होता है? श्यानता के कारण होता है। छाया में पनपने वाले पौधे को क्या कहते हैं? तो बताइएगा गाइस, छाया में पनपने वाले जो पौधे होते हैं उनको हम लोग क्या नाम देते हैं? देखिए कई प्लांट ऐसे होते हैं जो छाया में ही बढ़ते हैं, जैसे आपने मनी प्लांट देखा होगा ना, छाया में बहुत अच्छे से चल जाता है, धूप आप दिखाएं चाहे ना दिखाएं। तो उस टाइप के जो छाया में पनपने वाले मतलब चलने वाले उगने वाले जो पौधे होते हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं? वो भी देखिए इसी टाइप के जो फाइट से रिलेटेड आपके क्वेश्चन कल भी आया था, हेलोफाइट आया था आई थिंक, ठीक है। एक हेलोफाइट होता है, लिथोफाइट, सियोफाइट और पस्मियोफाइट और जीरोफाइट, इस टाइप के जो फाइट्स होते हैं आपको पता होने चाहिए। तो उसमें से इसमें इसका जो राइट आंसर है उसको हम लोग सियोफाइट कहते हैं, ठीक है, सियोफाइट बोलते हैं। सियोफाइट्स किसे कहते हैं? जो छाया में, शैडो में, ठीक है, सा से शैडो, सा से छाया, ऐसे ही ध्यान कर सकते हैं, सियोफाइट्स बोलते हैं। अगला कि मेन रहीन, मेन रहीन अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा किन दो देशों के बीच में? देखिए मेन रहीन अंतर्राष्ट्रीय आपसे पूछा गया है, अंतर्राष्ट्रीय जो सीमा रेखा होती है गाइस, ये इससे भी रिलेटेड आपका क्वेश्चन पूछा जाता है। ये जो आपका अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा पूछा गया ये है मेन रहीन, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर आपका क्या होने वाला है, ये आपका हो जाएगा रूस एवं फिनलैंड। ऑप्शन आपका ए पे जाएगा, रूस एवं फिनलैंड बोलते हैं इसे, तो आंसर आपका ए पे हो जाएगा। अगला कि जैव विविधता, जिसे हम लोग बायोडाइवर्सिटी के नाम से जानते हैं, जैव विविधता दिवस जो है, देखिए ये क्वेश्चन गाइस क्या हुआ कि बातों ही बातों में हम लोगों ने किया है, अभी इसी सेशन में बातों ही बातों में हम लोग कर चुके हैं। जैव विविधता दिवस जो है किस दिन मनाया जाता है, 22 मई। अभी हमने आपको बताया था पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल है ना, और मार्च में कौन सा होता है वो हमने बताया था, ठीक है, जल्द। तो ये सारी चीज़ें देखिए हमने साथ ही साथ जो चीज़ क्वेश्चन बताते हैं कहीं ना कहीं वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन, जिसे हम लोग एन एफ एस एम के नाम से जानते हैं, की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो बताइएगा गाइस, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन की जो शुरुआत है वह किस सन में की गई थी? तो वह की गई थी 2007 ईस्वी में। कब की गई थी? 2007 में की गई थी। और आज का लास्ट क्वेश्चन है कि भारत में मुद्रास्फीति की प्राकलन का सबसे प्रचलित माप है। तो इसको जो हम लोग, जो इसका जो माप है गाइज ना, मुद्रास्फीति की जो माप है उसको हम लोग, उसका जो माप है जो प्रचलन में है उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? उसको हम लोग सीपीआई के नाम से जानते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? सीपीआई बोलते हैं। चलिए गाइस देख लेते हैं फिर कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस, मतलब देख लेते हैं एक्स्ट्रा पॉइंट्स। देखिए बौद्ध धर्म के जो संस्थापक थे उनको हम लोग गौतम बुद्ध जी कहते हैं। गौतम बुद्ध जी इनके संस्थापक हैं बौद्ध धर्म के। और गौतम बुद्ध का जो जन्म है वो पंद्रह सौ तिरसठ ईसा पूर्व लुम्बिनी में हुआ था। और लुम्बिनी प्रेजेंट टाइम में कहाँ है? वह नेपाल में है। इनकी मृत्यु कहाँ, मृत्यु की बात की जाए तो चार सौ तिरासी ईस्वा पूर्व कुशीनगर में हुई थी, ठीक है। कुशीनारा में नहीं, कुशीनगर में हुई थी, और जो कि आपका उत्तर प्रदेश में है। इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था और इनको छः वर्ष की कठिन तपस्या के बाद में क्या हुआ, पैंतीस वर्ष की आयु में फल्गु नदी के किनारे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। फल्गु नदी ध्यान में रखिएगा। और क्या हुआ गाइस कि बुद्ध ने अपना जो पहला एवं सर्वाधिक उपदेश दिया था वह सारनाथ में एवं श्रावस्ती में दिया था। सारनाथ में पहला और सबसे ज़्यादा उपदेश इन्होंने कहाँ दिए, वह श्रावस्ती में दिए हैं। बौद्ध धर्म की आत्मा की परिकल्पना नहीं है जबकि पुनर्जन्म की मान्यता है। इसमें क्या हुआ कि पुनर्जन्म की मान्यता इसमें इस धर्म में मानी जाती है कि पुनर्जन्म भी यहाँ कुछ होता है। अगला है कि बौद्ध संघ में सम्मिलित होने की न्यूनतम आयु पंद्रह वर्ष थी। अगर आपको बौद्ध संघ में सम्मिलित होना है तो जो बालक की उम्र है वह न्यूनतम पंद्रह वर्ष होनी चाहिए। बौद्ध धर्म ने आम्रपाली को सर्वसम्मति से स्त्री रत्न घोषित किया था और सर एडविन अर्नाल्ड ने गौ, गौतम बुद्ध को एशिया का ज्योतिपुंज कहा था। देखिए गाइस ये कुछ चार संगीत हुई थी, ये आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये जो चार संगीत हुई थी ये आपको आनी चाहिए, पता होनी चाहिए।
इसी में डिवाइडेशन भी हुआ था चतुर्थ में, इस जिस जो कि हीनयान और क्या हुआ था, एक हीनयान था और आपका एक आपका कौन सा यान था, उसमें जो है ये डिवाइड हो गया था। देखिए प्रथम संगीत आपका कहाँ हुई थी, ये हुई थी चार चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व, कहाँ हुई थी, राजगृह में हुई थी। दूसरी संगीत आपकी वैशाली में हुई थी, तीसरी संगीत जो है पाटलिपुत्र में हुई थी और चौथी संगीत कुंडलवन में हुई थी। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है गाइस। और इसके जो शासक काल हैं, अजातशत्रु थे प्रथम के, दूसरे के कालाशोक, तीसरे के अशोक और चौथे के कनिष्क थे। ठीक है, चौथे के कनिष्क थे, ये चीज़ याद होनी चाहिए। और इसी चौथे जो आपका जो संगीत हुआ था आपका चतुर्थ, इसी में जो ये जो बौद्ध धर्म था दो भागों में डिवाइड हो गया था। ठीक है, हीनयान और महायान में, हाँ हीनयान और महायान में। ठीक है, चलिए जो आपका नया जो बना था हीनयान जो पुराने विचारों के थे और, और जो महायान था ये नए विचारधारा के लोग थे। ठीक है, जैन धर्म के संस्थापक थे आपके ऋषभदेव और जैन धर्म के जो बाईसवें एवं तेईसवें तीर्थकर क्रमशः कौन थे, वो अरिष्ट नेमि एवं पार्श्वनाथ थे। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थकर थे और महावीर स्वामी का जो जन्म हुआ था वो 540 ईसा पूर्व कुंडल ग्राम जो कि वैशाली में स्थित है। महावीर स्वामी की जो मृत्यु हुई थी वह चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में पावापुरी नालंदा जो कि बिहार में है गाइस। और महावीर के बचपन का नाम वर्धमान था। ठीक है, इन्होंने तीस वर्ष की आयु में संन्यासी जीवन को स्वीकारा तथा बारह वर्ष की कठिन तपस्या के उपरांत ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। ठीक है, तो ये चीज़ आपको डाउट में नहीं जाना है कि बौद्ध धर्म के जो आपके गौतम बुद्ध जी थे उनको किस वृक्ष के नीचे, किस नदी के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी और जो है महावीर स्वामी जी को किस वृक्ष और किस नदी के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, दोनों अलग अलग हैं। महावीर ने अपने शिष्यों को ग्यारह गणधरों में विभाजित किया। महावीर पुनर्जन्म एवं कर्मवाद में विश्वास रखते थे और स्यादवाद और अनेकांतवाद संबंधित है किससे, वो जैन धर्म से है। प्रथम जैन भिक्षुणी कौन थी, वह चंपा थी। और महावीर के प्रथम अनुयायी कौन थे, वह उनके दामाद जामिल थे। देखिए गाइस, इसमें दो सं, दो संगीतियाँ हुई थी। ठीक है, जैसे कि बौद्ध धर्म में चार संगीतियाँ हुई थी ना, इसमें दो हुई थी। प्रथम कहाँ हुई थी, तो गाइस प्रथम आपके पाटलिपुत्र में हुई थी और दूसरा आपके वल्लभी में हुई थी। ठीक है, अध्यक्ष इसके शूलभद्र थे प्रथम के और दूसरे के आपके क्षमा श्रमण थे। ठीक है, प्रथम कहाँ पे हुई थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पाटलिपुत्र में हुई थी। तो इसी के साथ गाइस ये सेशन हमारा कंप्लीट होता है। आपको कैसा सेशन लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं और ऐसे ही वीडियोस पाते रहने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को गाइस शेयर कीजिएगा अपने ग्रुप्स वगैरह में। ठीक है, एंड भगवान करे आपका दिन शुभ हो and thank you for watching this video.